दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम बात करने वाले हैं डी मार्ट के बारे में। अभी अभी रिसेंटली डी मार्ट ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है, जहाँ पर कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स यहाँ पर निकल कर आ चुके हैं और नंबर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी के रेवेन्यू के अंदर 19 प्रतिशत की जंप हमें देखने को मिल रही है, जिसके चलते कल के दिन हमें डीमार्ट के अंदर काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो क्या है नंबर्स डिटेल में जानते हैं, लेकिन उसके पहले यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आज के दिन की हमारी सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो ऑलरेडी चैनल पर लाइव हो चुकी है, जिसमें आईआरसीटीसी और वेदांता से रिलेटेड आज के दिन जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आई है वो मैंने आपके साथ शेयर करी है। तो यदि आपने उस वीडियो को अभी तक चेकआउट नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी आप चैनल पर विजिट करके उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले आज के दिन अगर हम डीमार्ट की परफॉर्मेंस देखें तो आज के दिन हमें डीमार्ट के अंदर एक दशमलव पाँच प्रतिशत की तेज़ी देखने को मिल रही है। लेकिन अगर आप इसका चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पर क्लियरली विजिबल हमें देखने को मिल रहा है कि फर्स्ट सेशन में हमें कोई बड़े मूवमेंट देखने को नहीं मिले, लेकिन मार्केट क्लोज होने के ठीक दो घंटे पहले इस शेयर्स के अंदर हमें काफ़ी अच्छी बाइंग आते हुए देखने को मिली और देखते ही देखते शेयर आज के दिन अपने तीन हज़ार सात सौ रुपये के लेवल को क्रॉस करके यहाँ तीन हज़ार सात सौ तीस रुपये की यहाँ पर शेयर ने क्लोजिंग दी है। चलिए उसके पीछे का रीजन भी मैं आपको बताता हूं। यहां पर आप डेट और टाइम कंफर्म कर सकते हैं, तीन अक्टूबर 2023 रिसेंटली ये न्यूज निकल कर आई है, जिसे आप देख पाएंगे D Mart owner Avenue Supermarts quarter two update standalone revenue rise यानी कि बढ़ चुका है उन्नीस प्रतिशत से ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और कितना रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया है तो वो भी आप यहां पर देख सकते हैं, बारह हज़ार तीन सौ आठ करोड़ रुपए का रेवेन्यू कंपनी ने क्वार्टर टू के अंदर यहां पर जनरेट किया है। तो चलिए अब रिजल्ट को डिटेल में एनालिसिस करते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं retail chain D Mart operator Avenue Supermart Limited on Tuesday यानी कि third October said the company posted a growth of 18.5% in its standalone revenue on year on year basis. यानी कि कंपनी के रिजल्ट से जो एक्सपेक्ट करी जा रही थी, जो इनके रेवेन्यू से एक्सपेक्टेशंस थी, उससे भी काफ़ी अच्छे नंबर्स हमें यहां पर देखने को मिल रहे हैं। For the quarter ending thirtieth September 2023, Avenue Supermart reported standalone revenue from operation totaling twelve thousand three hundred and seven crores compared to rupees three thousand eight hundred and eighty-four crores on a year on year basis. तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि कंपनी के रेवेन्यू में काफ़ी अच्छी जंप है। बारह हज़ार तीन सौ सात करोड़ रुपए का रेवेन्यू कंपनी ने क्वार्टर टू के अंदर जनरेट किया है, जो कि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में दस हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए का था। तो नंबर्स बहुत ही अच्छे निकल कर आए हैं। और वहीं अगर हम इनके टोटल स्टोर्स की बात करें तो कंपनी 30 सितंबर 2023 तक इंडिया के अंदर 336 स्टोर्स को यहाँ पर ऑपरेट कर रही है। तो ये भी एक काफ़ी बड़ा नंबर्स, काफ़ी ह्यूज नंबर्स हमें इनका देखने को मिलता है। यहाँ बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं the company recorded 2% year on year basis rise in net profit eight rupees six hundred and ninety five crore for the June quarter compare to rupees six hundred and seventy nine crore in the corresponding quarter of last fiscal. तो अभी इस बार तो क्वार्टर टू में अभी कंपनी ने सिर्फ अपने रेवेन्यू के नंबर्स डिक्लेयर करे हैं, डी मार्ट के प्रॉफिट के नंबर्स आना अभी बाकी है। लेकिन अगर हम इसके क्वार्टर वन के प्रॉफिट को अगर देखें तो क्वार्टर वन में कंपनी ने 695 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट बनाया था, जो कि लास्ट ईयर से अगर हम कंपेयर करें तो 679 करोड़ रुपीस का था। यानी कि कंपनी के प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी जंप थी। और इस बार तो कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है, तो इस बार कंपनी के प्रॉफिट में अगेन हमें काफ़ी अच्छी जंप देखने को मिलने वाली है। वही अगर हम डी मार्ट के हाइपर मार्केट चेन की बात करें तो वहां पर भी कंपनी का रेवेन्यू काफ़ी अच्छा रहा है। ग्यारह हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ रुपए का रेवेन्यू कंपनी ने यहां पर बनाया है जून क्वार्टर में। और अगर हम इसे कंपेयर करें तो यहां पर आप देख सकते हैं लास्ट ईयर के क्वार्टर में कंपनी ने 9,807 करोड़ रुपए का रेवेन्यू बनाया था। तो ओवरऑल अगर आप डी मार्ट की ग्रोथ देखेंगे तो वो काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें इनके एबिटडा की, तो वहां पर भी 2.8% की जंप हमें यहां पर फर्स्ट क्वार्टर में ऑलरेडी देखने को मिल चुकी है। तो इस बार भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कंपनी के मार्जिन्स हमें इंप्रूव होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो बात कर लेते हैं कि यदि आपने डीमार्ट के अंदर खरीदारी कर रखी है तो क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स यहां पर होने वाले हैं और कल के दिन इस शेयर्स के अंदर आपको क्या लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बात करें तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो चार हज़ार पाँच सौ रुपये पर इसकी शेयर प्राइस आज से ठीक एक साल पहले हमें देखने को मिल रही थी और अभी के टाइम पर ये शेयर्स हमें तीन हज़ार सात सौ रुपये पर देखने को मिल रहा है। यानी कि शेयर अपने हाई से ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट डिस्काउंटेड प्राइस पर आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर क्या हमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए? तो डेफिनेटली अगर आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं तो डी मार्ट आपके लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकता है, क्योंकि इतने डिस्काउंटेड प्राइस पर ये शेयर मिलना बहुत ही रेयर केस में पॉसिबल होता है। अगर हम डी मार्ट के चार्ट पैटर्न को भी समझे तो यहाँ पर आप क्लियरली देख पाएंगे कि जब से कंपनी stock market में लिस्ट हुई थी तब से लेकर 2021 तक कंसिस्टेंट परफॉर्मर हमें यहाँ पर डी मार्ट देखने को मिला। लेकिन उसके बाद में हमें शेयर्स के अंदर एक काफ़ी अच्छी तेज़ी आते हुए देखने को मिली और उसके बाद में यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग भी हमें देखने को मिली। लेकिन अभी भी शेयर्स यहाँ पर काफ़ी टाइम से हमें साइडवेज देखने को मिल रहा है, कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन जैसे ही इस लेवल पर आकर यानी कि 4000 के लेवल पर आकर यहाँ पर ब्रेकआउट बनेगा, ये शेयर अगेन हमें 5000 के लेवल तक जाते हुए देखने को मिलने वाला है।
तो यदि आपने लॉन्ग टर्म पर्पज से AVENUE SUPERMART यानी कि डी मार्ट के अंदर खरीदारी कर रखी है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। और अगर इसके लेवल्स की बात करें तो यहाँ पर आप क्लियरली देख पाएंगे, क्लियरली विजिबल है यहाँ पर कि इसका जो तीन हज़ार रुपये का सपोर्ट है वो साइकोलॉजिकल बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें देखने को मिलता है, जिसे आप यहाँ पर कंसीडर करते हुए चल सकते हैं। और अगर अपर लेवल्स की बात करें तो यहाँ पर आप रेजिस्टेंस अगर देखेंगे डी मार्ट के अंदर तो यहाँ पर आप रेजिस्टेंस भी देख पाएंगे कि चार हज़ार रुपये के लेवल्स को दो बार शेयर्स ने पिछले एक साल में टच करने की कोशिश करी है, यानी कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। तो जिस प्रकार के नंबर्स यहाँ पर AVENUE SUPERMART के निकल कर आए हैं उससे एक्सपेक्ट यही कहा करा जा रहा है कि कल के दिन हमें शेयर्स के अंदर काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। हालांकि डी मार्ट ने पिछले ऑल टाइम के अंदर यानी कि जब से कंपनी stock market में लिस्ट हुई है तब से लेकर अभी तक पाँच सौ प्रतिशत से भी ज़्यादा के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं, जो कि एक बहुत ही शानदार इंप्रेसिव नंबर है। तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को कैरी करते हुए चल सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलेगा। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। और साथ ही साथ डीमार्ट के अंदर आपने कितने शेयर्स बाय कर रखे हैं और किस लेवल पे बाय कर रखे हैं, अगर आप ये इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching, have a nice day.